Shri Home Remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि होलाष्टक की क्या मान्यता है और होलाष्टक से जुड़ी क्या कथा है। होलाष्टक यानी कि होली से ठीक आठ दिन पहले का दिन, और इन आठ दिनों में सारे शुभ कार्य करना वर्जित होते हैं। कोई भी शुभ कार्य शुरू नहीं किया जाता। इससे जुड़ी हुई दो कथाएं हैं। एक कथा भगवान शिव से जुड़ी हुई है, वह कुछ इस प्रकार है कि शास्त्रों में बताया गया है कि होलाष्टक के दिन ही कामदेव ने शिव तपस्या को भंग किया था। इसी कारण शिव जी अत्यंत क्रोधित हो गए थे। उन्होंने अपने तीसरे नेत्र की अग्नि से कामदेव को भस्म कर दिया। हालांकि कामदेव ने देवताओं की इच्छा और उनके अच्छे के लिए शिव जी की तपस्या से शिव जी को उठाया था। कामदेव ने भस्म होने से समस्त संसार में शोक में डूब गया। उनकी पत्नी रति ने शिव से विनती की कि वह उनको पुनर्जीवित कर दे। तब भगवान भोलेनाथ ने द्वापर में उन्हें फिर से जीवन देने की बात कही थी। वर्ष 2018 में होलाष्टक 23 फरवरी को लगेगा और 1 मार्च 2018 तक लगा रहेगा। इस आठ दिन के समय काल में कोई भी मांगलिक कार्य करना, गृह प्रवेश करना या 16 संस्कारों में से कोई भी संस्कार करना वर्जित है। व्यक्ति को नए रोजगार और नया व्यवसाय भी शुरू नहीं करना चाहिए। होलाष्टक उत्तरी भारत में खासकर माना जाता है। होलाष्टक के समय काल में यहाँ तक कि कुंडली देखना भी वर्जित माना गया है। होलाष्टक से कुछ और पौराणिक मान्यताएं भी जुड़ी हुई हैं। Holika हिरण्यकश्यप की बहन थी। जब उसने देखा कि वह अपने पुत्र prahalad को यातनाएं दे रहा है, तब उसने अपने भाई को सुझाव दिया कि वह उसे गोद में लेकर अग्नि में बैठ जाएगी। हिरण्यकश्यप ने prahalad को विभिन्न प्रकार की यातनाओं की शुरुआत होलाष्टक के प्रथम दिन से ही प्रारंभ करी थी। इसलिए यह अवधि शुभ कार्यों के लिए उचित बिल्कुल भी नहीं मानी जाती है। यह समय काल बहुत ही अशुभ माना जाता है, क्योंकि इस समय काल में prahalad ने बहुत यातनाएं सही थीं। होलाष्टक के समय काल में आप लोगों को इन बातों का भी ध्यान रखना पड़ेगा कि जो भी शुभ कार्य हो उसे होलाष्टक खत्म होने के बाद ही शुरू करना चाहिए, वरना आप लोगों को काफी कष्ट झेलना पड़ सकता है। होली अलग-अलग प्रकार से भारत के अलग-अलग हिस्सों में मनाई जाती है, मगर होलाष्टक होली से ठीक आठ दिन पहले लग जाता है, जो कि आप लोगों को मानना चाहिए।
होलाष्टक के मध्य दिनों में सोलह संस्कार में से कोई भी संस्कार नहीं किया जाता। यहाँ तक कि अंतिम संस्कार करने से पूर्व भी शांति कार्य किए जाते हैं। इन दिनों में सोलह संस्कारों पर रोक होने का कारण इस अवधि को शुभ नहीं माना जाता है। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Shri Home Remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।